जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Sanyasi GK में। दोस्तों, सावन के महीने में पूजा पाठ भले ही मत करना, लेकिन यह एक काम जरूर कर लेना, पूरे सावन का फल आपको मिलेगा। दोस्तों, इस बार के सावन पर चूकना मत, भूलना मत, क्योंकि इस महीने यह काम तो सबको ही करना है, क्योंकि ऐसा मौका पूरे एक साल बाद आता है, तो ऐसा मौका मत जाने दीजिएगा। दोस्तों, सावन का महीना देवों के देव महादेव के लिए समर्पित होता है, तो ऐसे में सावन सोमवार पर गलती से भी ऐसे व्रत कभी मत रखना। और दोस्तों, सावन सोमवार पर यह चार गलती भूल कर भी मत करना, नहीं तो पूरी जिंदगी बर्बाद रहोगे। साथ ही पूजा पाठ का लाभ आपको नहीं मिलेगा और भगवान भोलेनाथ हमेशा हमेशा के लिए रूठ सकते हैं, इसलिए आप इन बातों को नज़रअंदाज बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, सावन सोमवार किसी भी मुहूर्त में पड़े, लेकिन सावन के महीने में आप यह गलती कभी मत करना। और सावन सोमवार के दिन खास तौर से व्रत रखते समय इस बात का ध्यान आपको होना चाहिए कि सावन सोमवार के दिन यह चार काम गलती कभी मत करना, वरना आपको भारी पड़ सकता है। तो दोस्तों, सावन के महीने में भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी की पूजा शुभ काल के दौरान ही करना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले चलिए हम यह जानते हैं कि सावन में क्या गलतियां नहीं करना चाहिए जिससे भगवान भोलेनाथ क्रोधित ना हो। तो दोस्तों, सावन सोमवार के दिन व्रत करें, सुबह जल्दी उठे, स्नान जरूर करें और साफ सुथरे कपड़े पहनें। फिर शुभ काल में मंदिर जाकर भगवान भोलेनाथ जी को जल और दूध चढ़ाएं। इस दिन भगवान भोलेनाथ जी का ध्यान करें और ओम नमः शिवाय का जाप अवश्य करें। इस दिन आपको भोजन ग्रहण नहीं करना है। अगर आपने व्रत किया है तो सिर्फ फल वगैरह खाकर ही व्रत पूरा करें और दूसरे दिन व्रत छोड़ें। और अगर आपसे नहीं हो पा रहा तो आप एक समय में भोजन कर सकते हैं। मेरे साथियों, हम वीडियो आगे शुरू करें इससे पहले आप वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिख दें, जिससे कि भोलेनाथ का आशीर्वाद सीधे आपको मिले। तो दोस्तों, चाहे कुछ भी हो जाए, सावन सोमवार के दिन मांस और मदिरा का सेवन गलती से भी मत करना, नहीं तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है। भगवान भोलेनाथ आपको श्राप दे सकते हैं। और सावन सोमवार के दिन देर तक कभी ना सोए, इससे आपका भाग्य बिगड़ सकता है, भगवान भोलेनाथ रूठ सकते हैं। सावन सोमवार के दिन दाल चावल या गेहूं से बने पकवान नहीं खाना चाहिए। इस दिन आप सिर्फ फल, दूध, चाय और कॉफी ले सकते हैं। और अगर आप भगवान भोलेनाथ जी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो इस दिन एकदम काले कपड़े भूल कर भी मत पहनना। इस दिन जितना ज्यादा हो सके भगवा रंग या लाल रंग का ही कपड़ा पहने, बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाएगा।
इस दिन गलती से भी पति पत्नी को सहवास यानी कि शारीरिक संबंध भूलकर भी नहीं बनाना चाहिए, अन्यथा भगवान भोलेनाथ के क्रोध का सामना आपको करना पड़ सकता है। इस दिन जितना ज्यादा हो सके दान करें। अगर भगवान भोलेनाथ को अगर खुश करना है तो यह बात गांठ बांध ले दोस्तों कि यह पाप आपको कभी भी नहीं करना है। सावन सोमवार के पावन अवसर पर शिवलिंग पर भूलकर भी यह चीजें मत चढ़ाना, नहीं तो जिंदगी भर आपको किसी बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। और दोस्तों, आपका व्रत टूट भी सकता है, क्योंकि इससे भगवान भोलेनाथ अत्यंत क्रोधित हो सकते हैं। तो आप भी जान लीजिए, नहीं तो आपके व्रत रखने का कोई भी फायदा नहीं होगा। तो चलिए जानते हैं दोस्तों, नंबर एक है तुलसी। पौराणिक कथाओं के मुताबिक तुलसी को माता लक्ष्मी जी का स्वरूप माना जाता है। माता लक्ष्मी जी भगवान विष्णु जी की अर्धांगिनी है, इसलिए सिर्फ उनके पूजा में ही तुलसी का प्रयोग किया जाता है। ऐसे में शिवलिंग पर तुलसी का प्रयोग वर्जित है, यह आपको पाप का भागीदार बना सकता है, इसलिए भूलकर भी ऐसा अनर्थ कभी मत करना। दोस्तों, दूसरी चीज है सिंदूर। सिंदूर एक प्रकार से श्रृंगार की वस्तु है जो सभी देवियों को चढ़ाया जाता है, परंतु भगवान भोलेनाथ बैरागी हैं और वह महाकाल है, इसीलिए उन्हें सिंदूर नहीं चढ़ाया जाता है। ऐसा पाप आप कभी मत करना। अब दोस्तों, तीसरी चीज है हल्दी। दोस्तों, हल्दी सभी देवी देवताओं की पूजा में हल्दी का उपयोग किया जाता है, लेकिन कुछ का मानना है कि काल के देवता भगवान भोलेनाथ जी को अर्पित नहीं करना चाहिए, क्योंकि हल्दी सौभाग्य का प्रतीक है। और वही केतकी के फूल, पौराणिक कथाओं के मुताबिक केतकी के फूल भी शिवलिंग पर नहीं चढ़ाना चाहिए, क्योंकि एक बार केतकी के फूल भगवान ब्रह्मा के झूठ में साथ दिया था। इसलिए यह बात जानकर भगवान भोलेनाथ ने क्रोध में आकर केतकी के फूल को श्राप दे दिया, इसीलिए यह गलती भूलकर भी आप ना करें। दोस्तों, चौथी चीज नारियल पानी है। एक पौराणिक मान्यताओं के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि शिवलिंग पर नारियल पानी नहीं चढ़ाना चाहिए, क्योंकि यह शुभ नहीं माना जाता है, इसीलिए इस बात का विशेषकर आप ध्यान रखें। दोस्तों, नंबर पांच है तिल। यह भगवान विष्णु के मैल से उत्पन्न हुआ था, इसीलिए इसे भगवान भोलेनाथ को नहीं अर्पित किया जाना चाहिए। दोस्तों, नंबर छह है टूटे हुए चावल। भगवान भोलेनाथ को अक्षत यानी साबुत चावल अर्पित किए जाने के बारे में शास्त्रों में लिखा है, लेकिन टूटा हुआ चावल अपूर्ण और अशुद्ध होता है, इसीलिए यह भगवान भोलेनाथ को नहीं चढ़ता। आप ऐसा अनर्थ ना करना। चावल चढ़ाने से पहले ध्यान से देख लें कि कहीं चावल टूटा हुआ ना हो। दोस्तों, खास तौर से सावन सोमवार के दिन शिवलिंग पर यह चीजें भगवान भोलेनाथ को चढ़ाने से भी व्यक्ति का भाग्य चमक उठता है, साथ ही भगवान भोलेनाथ अति प्रसन्न हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन सी वह चीजें हैं। तो दोस्तों, नंबर पहला है गंगा जल। भगवान विष्णु के चरणों से निकला और भगवान भोलेनाथ की जटा से धरती पर उतरी है, इसीलिए सभी नदियों में गंगा परम पवित्र है। गंगा जल से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करने से मानसिक शांति और सुख की प्राप्ति होती है। दोस्तों, नंबर दूसरा है 3 पत्तों वाला बेलपत्र। 3 पत्तों वाला बेलपत्र जो कटा फटा नहीं हो, ऐसा भगवान भोलेनाथ को चढ़ाएं। 3 पत्तों वाला बेलपत्र त्रिदेव, ब्रह्मा, विष्णु और महेश का प्रतीक माना जाता है। सावन सोमवार के अवसर पर बेलपत्र अर्पित करने से शिवलोक की प्राप्ति होती है, ऐसा पुराणों में बताया गया है। दोस्तों, नंबर तीसरा है धतूर का फूल। दोस्तों, धतूरे के फल के समान धतूरे का फूल भी भगवान भोलेनाथ को प्रिय है। इसका कारण यह है कि यह सफ़ेद होता है और औषधि कारणों से गुणकारी होता है। मानसिक शांति के लिए धतूरे के पुष्प को शिवलिंग पर अर्पित करें। दोस्तों, नंबर चौथा है चांदी के नाग नागिन के जोरे कि ग्रहों के अशुभ प्रभाव के कारण घर में सुख शांति की कमी और आर्थिक परेशानियों को दूर करने के लिए सावन सोमवार के अवसर पर भगवान भोलेनाथ को नाग नागिन के जोरे समर्पित करें। इससे काल सर्प और नाग दोष समाप्त होता है। दोस्तों, नंबर पांचवा है धतूरा। दोस्तों, भांग की तरह धतूरा भी एक जड़ी बूटी है जो भगवान भोलेनाथ के सिर पर क्रोध और विश्व के प्रभाव को दूर करने के लिए धतूरे का प्रयोग भी किया गया था। इसीलिए भगवान भोलेनाथ को धतूरा भी प्रिय है। सावन सोमवार के अवसर पर पर शिवलिंग पर धतूरा अर्पित करें। इससे शत्रुओं का भय दूर होता है, साथ ही धन संबंधी मामलों में उन्नति होती है। अब दोस्तों, नंबर छठवां है को भगवान भोलेनाथ ने हलाहल विष पान किया था। इस बीज के उपचार के लिए कई तरह की जड़ी बूटियों का प्रयोग देवताओं ने किया, उसमें से एक भांग है। इसीलिए भगवान भोलेनाथ को भांग अत्यंत प्रिय है और सावन सोमवार के दिन पर भांग के पत्ते को पीसकर दूध या जल में घोलकर भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें तो रोगों से मुक्ति मिलती है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि आपको सावन सोमवार के दिन व्रत में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। देखिए दोस्तों, शिव पुराण के अनुसार माना जाता है कि सावन सोमवार के दिन व्रतधारी को धतूरा खा लेना चाहिए। भले ही आप थोड़ा सा खाएं लेकिन जरूर खाएं, इससे महादेव प्रसन्न हो जाते हैं। इस दिन भांग खाने से संपूर्ण फलों की प्राप्ति हो जाती है। दोस्तों, सावन सोमवार के दिन के भगवान भोलेनाथ और मां पार्वती की कृपा प्राप्त करने के लिए इन सभी बातों का विशेष ध्यान रखें, जिससे आपको व्रत और पूजा का पूर्ण फल प्राप्त हो और भगवान शिव और मां पार्वती की आपको कृपा मिल सके। दोस्तों, बहुत सारी चीजें इस दिन के व्रत में ऐसी होती हैं जो आपको नहीं खानी चाहिए और एक चीज ऐसी है जो सावन सोमवार के दिन जरूर खानी चाहिए ताकि आपको इस व्रत का संपूर्ण फल मिले। सावन सोमवार के दिन बहुत सारे लोग व्रत रखते हैं, उपवास रखकर बहुत सारे लोग सात्विक भोजन करते हैं।
सावन सोमवार के दिन का व्रत अगर आप रखते हैं तो ध्यान रखें शरीर में पानी की कमी ना हो। इसके लिए अनार या संतरे के जूस का सेवन कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों गन्ने का जूस मत पीजिए। सावन सोमवार के दिन फलाहार में सेब, संतरा, पपीता, केला और खीरा खा सकते हैं। इस दिन नमक नहीं खाना चाहिए, वही आलू का प्रयोग आप कर सकते हैं, पर काला नमक यानी ब्लैक सॉल्ट को मत खाना। भूल कर भी चावल रोटी यानी अनाज का प्रयोग मत कीजिएगा। मीठी चीज़ों का सेवन आप ज़रूर करें। गाजर, लौकी की खीर, साबूदाने की खिचड़ी आप खा सकती हैं, लेकिन अनाज और साधारण नमक का इस दिन व्रत में प्रयोग न करें। सेंधा नमक का प्रयोग कर सकते हैं। लहसुन, प्याज, मदिरा, मांस भूल कर भी न खाएं, वरना आपके व्रत का फल आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। मेरे साथियों, आपको इन चीज़ों का खास ध्यान रखना है, नहीं तो आप पाप के भागीदार हो सकते हैं। तो मेरे साथियों, आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आप भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं और आप भोलेनाथ का प्रेम प्यार आशीर्वाद पाना चाहते हैं और चाहते हैं कि भोलेनाथ का आपके घर में वास हो और आप भोलेनाथ को प्रसन्न करना चाहते हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखें।